सो यहाँ गारीज विलकम बैक टूझी चैनल अगेन फिर से यहाँ पर मैं बोट की एर डॉब सल्फा जैसे कि मैं बोट की एर डॉब सल्फा इस स्रीज अभी मैं इस पर सॉल्ब प्रभाइट कर रहा हूं तो यहाँ पर एक मेरे विवर्स का कमेंट था कि दो एर बोट होते हैं ठीक है जैसे कि आपको पता भी होगा यहाँ पर मैं थोड़ा फणी टाइक कह रहा हूं तो यहां से एक जो है आपकी work कर रही है एक जो है नहीं work कर रही है एक में song play हो रही है बट एक में song play नहीं हो रही है So in that आपको कैसे इसको जो है आपको solve करना है वो चीज मैं अभी इस video में share करने वाला हूँ तो make sure video को पहले अच्छी से देख लें अगर benefited होते हैं तो no doubt आप एक like share कर सकते हैं इससे हमको भी थोड़ा सा motivations मिलता है तो दिखिए इसका जो mainly reasons है दो reasons है एक तो इसमें power supply की problem हो सकती है कि like अगर आप इसमें charging में बैठाते हैं बट एक charge proper हो रही है एक charge नहीं हो रही है तो उसकारण से यह off हो सकता है तो उसमें एक problem होता है तो इसमें आप जो है आप इसको clean accept कर सकते हैं जो कि मैंने previous video में अलड़ी share कर दिया है वहाँ पे इसको check out कर सकते हैं ये को cleaning करने के बाद जो है आप क्या कर सकते हैं कि इसको continuously यहाँ पर touch point पे जो है 3 second के लिए long press करके रखें उसके बाद जो है इसको off हो जाएगा और दुबारा से जो है इसको on करें और दुबारा से इसको connect कर लें तो ये एक आपका second solutions हो गया third solutions है कि like suppose आपने एक device के साथ आपने इसको connect किया था ठीक है तो एक earbuds हो सकता है कि आपका इसके साथ connected हो and second वाला जो आपका earbuds हो सकता है कि किसी दूसरे device के साथ आपने connect किया था तो उसके साथ connect हो गया हो तो in that case क्या करना है कि आपको जो है इसमें factory reset perform करना है वो कैसे करना है तो देखे इसके लिए जो है आपको manually books को जो है follow करना है इसके उपर already मैंने वीडियो बना रखा है उसका चाया तो आप वहाँ पर previous वीडियो से check out कर सकते हैं मैं फिर भी यहाँ पर आपको बता दे रह है 8 seconds का एक long press hold करके रख सकते हैं या फिर जो है आप यहाँ पर 8 seconds में नहीं होती है तो अब tune hardly जो है आप यहाँ पर 15 seconds तक यहाँ पर continuously प्रेस करके रखे हैं यह totally factory reset mood में चले जाएगी totally की totally new हो जाएगी and दुआरा सो उसको connect केटने की कोशिस किजिए आपकी जो problem रहेगी connectivity regarding की like एक बज रही है एक नहीं बज रही है वो problem solve हो जाएगा and इसका totally आपको functionally जो है आप यह functions जो है work करने लगेगी तो इस तरह से जो है एक functions कर रही है एक functions नहीं कर रही है तो यह solve जो है आप यहाँ पर कर सकते हैं तो उमीद करता हूँ छोटी से informative वीडियो थी अगर आ आपसन नहीं होगे तो लाइक सेट कीजिए चैनल पर ने तो सब्सक्राइब कीजिए तो टेल ना थैंक्स पर वाचिंग में